हर हर महादेव, जय माता दी। भगवान शिव माता रानी की कृपा हमारे घर परिवार पर बनी रहे, इसी आशा के साथ बात श्रद्धा, विश्वास और भगवान को मानने के ऊपर है। आप किस तरह से ईश्वर को अपने कार्यों का श्रेय, बनते हुए कार्यों का श्रेय देते हैं, यह आप पर निर्भर है। आज दिन में की ही बात थी, भावना जी मेरे पास आई। वह हालांकि मेरे आसपास ही रहती हैं, ऐसे में उन्होंने मेरा कई बार वीडियो देखा होगा। कई तरह से वह कह रही थी कि मैं इस चीज़ को नहीं मानती deepak me phool बनने का, परंतु मन जब बहुत उदास होता है तो कहीं ना कहीं ईश्वर के ये चीज़ें होती हैं जो हमारे आसपास, हमारे प्रति ईश्वर के प्रति विश्वास होता है तो कहीं ना कहीं यह चीज़ें होती हैं। तो वह बता रही थी कि हुआ क्या था कि साल दो साल से मेरे पति बेरोजगार थे, किसी कारणवश हमारे जो है नौकरी चली गई थी। इसी कारण से मैं मन में कहीं ना कहीं ईश्वर के प्रति जो है भाव कहीं ना कहीं कम होते जा रहे थे, क्योंकि तमाम कोशिशें कर ली थी और कहीं से भी कोई रास्ता नहीं नज़र आ रहा था। मन में एक उदासी सी छाई रहती थी। लाख जतन के बाद भी ईश्वर की इतने सालों से पूजा आराधना करती थी, परंतु एक निराशा की भावना कहीं ना कहीं मन में घर कर गई थी। मुंह से कुछ नहीं निकालती थी, क्योंकि औरत होने के नाते अगर मैं निराश हो जाती तो पूरे घर परिवार में निराशा हो जाती। ऐसे यह शब्द उनके कहे हुए हैं जो मैं आप सब तक पहुंचा रही हूँ। वह कह रही थी कि मेरी जॉब, मेरे हस्बैंड की जॉब चली गई थी, जिस कारण से जो है कुछ ना कुछ आर्थिक तंगी मन ही मन, हालांकि कह रही थी कि कुछ सेविंग थी जिससे हमारा घर परिवार चल रहा था, पर मन में जो है भगवान के प्रति विश्वास भी था और कहीं ना कहीं जॉब नहीं लग रही थी, कहीं से आशा की किरण नहीं नज़र आ रही थी, तो मन में एक ईश्वर के प्रति निराशा भी हो रही थी। और मन ही मन भगवान से प्रार्थना कर रही थी कि हे प्रभु, हमें कोई मार्ग दिखाइए, अभी से जो है बेरोजगारी का सामना करते करते अपने घर परिवार का भरण पोषण किस तरह से चलेगा। फिर वह बता रही थी कि एक दिन ऐसे ही यूट्यूब में आपको मैं जानती ही हूँ, तो देख रही थी कि आप इस तरह से वीडियो बना रहे हैं deepak me phool से संबंधित, पर मुझे कहीं भी इन चीज़ों में यकीन नहीं था। हालांकि मैंने पहले ये चीज़ें सुनी ही थी, पर मैं इन चीज़ों को नहीं मान रही थी, बस अपने ईश्वर पर विश्वास था। पर ये सोच रही थी कि कई बार आपका वीडियो भी देखा होता होगा, परंतु मैं नहीं नहीं मानती। परंतु उसी शाम की बात है जब मैंने दीपक जलाया था, मैंने इस चीज़ पर यह भी बता रही थी कि कभी गौर भी नहीं किया कि deepak me phool एक कान से सुनती थी और दूसरे कान से निकाल देती थी। तब मैंने देखा अचानक जो है deepak me phool बन रहा है। मैंने यही सोचा कि ऐसे ही बन रहा होगा, ये सब सत्य थोड़ी होता है। तो उसके बाद जो है मैंने अपने बच्चों से भी कहा और दबे स्वर में जो है अपने पति से भी कहा कि क्या पता आज deepak me phool बन रहा है, क्या पता आपकी जॉब लग जाए, कहीं से भगवान राह दिखाते। तो फिर इस बात को मैं कहीं ना कहीं ऐसा कहते हुए भूल भी गई। उसके बाद निरंतर प्रभु की आराधना जिस तरह से सरल तरीके से करती हूँ, दीपक इत्यादि जलाकर, उसी तरह से कर रही थी। तो मेरे हस्बैंड जो है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जॉब के लिए अप्लाई करते रहते थे। पंद्रह बीस दिन बाद मैं deepak me phool से संबंधित बात को भूल भी गई थी। उसके बाद कहीं से अचानक से कॉल आता है और मेरे हस्बैंड का सिलेक्शन हो जाता है।
आज दो ढाई महीने का समय हो चुका है जब मेरे पति जो है अच्छी पोस्ट में और अच्छे माहौल में जॉब में जो है कार्य कर रहे हैं। तब मुझे जब वह बात अब याद आई है इन दिनों आपकी वीडियोस को देखकर, उसके बाद मैंने Deepak Me Phool का ध्यान नहीं दिया, नहीं मेरे Deepak Me Phool बना है, बना भी होगा तो उस ईश्वर की आशा है, मैं अपने कार्य में लग जाती हूँ और मैंने ध्यान नहीं दिया। इस कारण से जो है भावना जी बता रही थी कि यह मेरे साथ वाक्या हुआ जब जो है पंद्रह या बीस दिन की बात है जब यह वाक्या हुआ और मेरे पति जो है अच्छी जगह सेट हो गए हैं। दो महीने बाद आप सबके साथ यह बात हम वह बता रही थी कि मैं आपके साथ यह बात शेयर कर रही थी। इस तरह से मैंने उस दिन ये अपने बच्चों से कही और यह बात अपने पति से दबे स्वर में कही, क्योंकि मन में पूर्ण विश्वास नहीं था कि ईश्वर इस चीज़ से बदल बदलाव करते हैं। Deepak Me Phool बनने के बाद इस तरह से मनोकामना पूर्ण होती है। उसके बाद जो है मैंने प्रभु के आगे खूब धन्यवाद किया और उनको जो भी मेरे मन में था, मेरी इच्छा थी, खूब धन्यवाद किया और अपने हिसाब से प्रभु के चरणों में प्रसाद समर्पित किया। और आज दो ढाई महीने बाद आप सबके साथ वो कह रही थी आपके साथ मैं ही। उसके बाद मेरे मन में आया क्यों ना मैंने आप सभी को यह बात ज़रूर बतानी चाहिए। इसके बाद जो है मेरे यह कहीं ना कहीं अंदर से आवाज़ आ रही थी कि आप ईश्वर को मानने लगते हैं या अपने बनते हुए कार्यों का श्रेय उन्हें देने लगते हैं तो आप स, आप सभी को जो है स्वयं एक अलग तरह की अनुभूति होने लगती है, ईश्वर की विशेष अनुभूति होने लगी है, जैसे भावना जी को हुई थी। मुझे उम्मीद है आप सभी को यह वीडियो बहुत हो एक मन में उत्साह दिलाने वाला होगा, हेल्पफुल रहा हो तो हर हर महादेव लिखना ना भूलें। जय माता दी, राधे राधे।